हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे चैनल the eduMate पर। बच्चों, आज इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा पांचवी की परिवेश अध्ययन की पुस्तिका झरोखा से पाठ नंबर ग्यारह dekho suno aur pehchano के बहुविकल्पीय प्रश्न। तो आइए देखें प्रश्न नंबर एक, चींटी अपने भार से कितना गुना अधिक वजन उठा सकती है? पाँच गुना, बीस गुना, दस गुना या तीस गुना। बच्चों, इसका सही उत्तर है ख, बीस गुना। चींटी अपने भार से बीस गुना अधिक वजन उठा सकती है। अगला है प्रश्न नंबर दो, मच्छरों के अतिरिक्त अन्य किन कीटों की रोकथाम दवाई छिड़क कर की जाती है? मक्खियां, कॉकरोच, दीमक या उपरोक्त सभी। बच्चों, इसका सही उत्तर है घ, उपरोक्त सभी। मक्खियां, दीमक तथा कॉकरोच, इन तीनों की ही रोकथाम दवाई छिड़क कर की जाती है। अगला है प्रश्न नंबर तीन, इन वस्तुओं में से आप किन चीजों को सूंघ कर पहचान सकते हो? इत्र, मिट्टी का तेल, सड़ा हुआ खाना या उपरोक्त सभी। बच्चों, इन तीनों चीजों को ही हम सूंघ कर पहचान सकते हैं, इत्र को भी, मिट्टी के तेल को भी और सड़े हुए खाने को भी। अगला है प्रश्न नंबर चार, बच्चों, उल्लू रात का प्राणी है, यह दिन में बाहर नहीं निकलता। आपको बताना है कि यह अपना सिर कितने डिग्री तक घुमा सकता है? नब्बे डिग्री, एक सौ बीस डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री या तीन सौ साठ डिग्री तक। और इसका सही उत्तर है घ, तीन सौ साठ डिग्री तक। तो इसका सही उत्तर घ तीन सौ साठ डिग्री। अगला है प्रश्न नंबर पाँच, चील आपने देखी होगी, यह एक फुर्तीला पक्षी है, इसके पंजे बहुत मजबूत होते हैं। आपको बताना है चील की देखने की शक्ति मनुष्य से कितने गुना अधिक है? चार गुना, दो गुना, आठ गुना या तीन गुना। बच्चों, चील की जो शक्ति है देखने की वो मनुष्य से चार गुना अधिक होती है। अगला प्रश्न नंबर छः, आंखों की सामान्य रोशनी के लिए हमारे भोजन में विटामिन का होना बहुत आवश्यक है, जो हमें गाजर, आम, पपीता तथा हरी सब्जियों द्वारा प्राप्त होता है। आपको बताना है कि कौन सा विटामिन आंखों के लिए जरूरी है? Vitamin B, vitamin A, vitamin C या विटामिन डी। बच्चों, इसका सही उत्तर है ख, विटामिन ए। तो आंखों के लिए जरूरी विटामिन है विटामिन ए।
प्रश्न नंबर सात, बच्चों कुछ जानवर रंग बदलते हैं, आपको बताना है उसका नाम। सांप, छिपकली, गिलहरी या गिरगिट। और वो जानवर है गिरगिट जो अपना रंग बदलता है, तो इसका सही उत्तर घ। आइए आगे देखें। प्रश्न नंबर आठ, बच्चों कुछ जंतु सर्दी में हमें दिखाई नहीं देते, वे छुप जाते हैं, वे ऐसा क्यों करते हैं? जैसे छिपकली, गिरगिट, सांप आदि। उन्हें दिखाई नहीं देता, मौसम का अनुकूलन, उन्हें भूख नहीं लगती या वे डर जाते हैं। और इसका सही उत्तर है ख भाग, मौसम का अनुकूलन। अगला है प्रश्न नंबर नौ, बच्चों कुछ जानवर चार घंटे सोते हैं, कुछ बारह घंटे, कुछ अठारह घंटे। आपको बताना है बिल्ली कितने घंटे सोती है? बारह घंटे, चार घंटे, दस घंटे या आठ घंटे। बच्चों बिल्ली सोती है बारह घंटे, तो इसका सही उत्तर क्या है बारह घंटे। आइए अगला प्रश्न देखें। प्रश्न नंबर दस, बच्चों बाघ हमारा राष्ट्रीय पशु है, यह बहुत शक्तिशाली जानवर है। आपको बताना है जब वह दहाड़ता है तो यह दहाड़ कितने किलोमीटर तक सुनाई देती है? दो से तीन किलोमीटर, तीन से चार किलोमीटर, चार से पाँच या एक से दो किलोमीटर। और इसका सही उत्तर है क भाग, दो से तीन किलोमीटर। जब बाघ दहाड़ता है तो उसकी दहाड़ दो से तीन किलोमीटर तक सुनाई देती है। प्रश्न नंबर ग्यारह, मोर एक सुंदर पक्षी है, यह खुश होकर नृत्य करता है। आपको बताना है यह किस ऋतु में नाचता है? वसंत ऋतु में, वर्षा ऋतु में, शरद ऋतु में या गर्मी की ऋतु में। और इसका सही उत्तर है ख भाग, वर्षा ऋतु में। वर्षा ऋतु में मोर नाचता है। अगला है प्रश्न नंबर बारह, बच्चों हम अनेक प्रकार के रंग देख सकते हैं, आप इनके नाम भी जानते हैं। बताओ क्या जानवर भी उतने रंग देख सकते हैं? उतने ही रंग देख सकते हैं जितने मनुष्य। रंग दिखाई नहीं देते, मनुष्य जितने रंग जानवर नहीं देख सकते। इनमें से कोई उत्तर नहीं। और इसका सही उत्तर है ग, मनुष्य जितने रंग जानवर नहीं देख सकते, तो हमें जानवरों से अधिक रंग दिखते हैं। अगला है प्रश्न नंबर तेरह, बच्चों हम सिर्फ दिन में या रोशनी में देख सकते हैं, लेकिन बिल्ली, कुत्ते, बाघ, तेंदुए आदि रात को भी देख सकते हैं, ऐसा क्यों?
दूसरी चीज़ों की रोशनी से देख लेते हैं, आंखों में लेंस की एक विशेष परत के कारण, इनमें से कोई नहीं या उपरोक्त दोनों। और इसका सही उत्तर है ख, आंखों में लेंस की एक विशेष परत के कारण वो रात को भी देख लेते हैं। तो इसका सही उत्तर। आइए आगे चलें। आगे है प्रश्न नंबर चौदह। बच्चों, कुत्तों की सूंघने की शक्ति बहुत तीव्र होती है। सेना और पुलिस इन्हें पालती है। क्यों पालती है? अपराधियों को पकड़ने के लिए, दुश्मन की गतिविधि का पता लगाने के लिए, बम या माइन का पता लगाने के लिए, या उपरोक्त सभी। और इसका सही उत्तर है घ भाग उपरोक्त सभी, यानी अपराधियों को पकड़ने के लिए भी, दुश्मनों की गतिविधियों का पता लगाने के लिए भी और बम का पता लगाने के लिए भी कुत्तों को पालते हैं। अगला है प्रश्न नंबर पंद्रह। मच्छर बुखार जैसी अनेक बीमारियां फैलाता है। जब हम कहीं भी सो रहे होते हैं तो वे हम तक पहुंच जाते हैं। उन्हें हमारा पता कैसे चलता है? हमारे शरीर की गंध द्वारा, हमें देखकर, दोनों सही या कोई भी सही नहीं। बच्चों, इसका सही उत्तर है क भाग हमारे शरीर की गंध द्वारा मच्छर जो है वो हम तक पहुंच जाता है। आगे है प्रश्न नंबर सोलह। बच्चों, राष्ट्रगान जन गण मन रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखा गया। इसे गाने का समय बावन सेकंड है। यूनेस्को ने इसे विश्व का सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रगान घोषित किया है। यह राष्ट्रगान रविंद्रनाथ टैगोर ने मूल रूप में किस भाषा में लिखा था? हिंदी, उर्दू, बांग्ला या आसामी? और इसका सही उत्तर है ग भाग बांग्ला। रविंद्रनाथ टैगोर जी ने राष्ट्रगान जो है वो बांग्ला भाषा में लिखा था। तो बच्चों, ये थे पाठ नंबर ग्यारह dekho suno aur pehchano से कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न जो आपकी sat की परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। तो सभी बच्चे इन प्रश्नों को रिवाइज करें, इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर आपकी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फ्यूचर में भी ऐसी ही एजुकेशनल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।